नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है जिसका नाम है नियो वर्ल्ड टेक। दोस्तों एक और लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के साथ हाजिर हैं और आज हम बात करने वाले हैं भारत सरकार द्वारा निकली हुई अंतरिक्ष विभाग में भर्ती की। जी हाँ दोस्तों, अगर आप दसवीं और आईटीआई कैंडिडेट हैं, अगर आपने दसवीं और iti pass कर रखी है तो आप इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वैकेंसी की पूरी डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको कैसे आवेदन करना है, कितनी कितनी पोस्ट के लिए भर्ती निकली गई है। तो दोस्तों बने रहें इस पूरे वीडियो में, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे आज ही इस लाल बटन को दबा दीजिए और घंटे के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हम जो भी नए वीडियोस अपलोड करेंगे सरकारी नौकरी से जुड़े हुए वो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर जरूर करें अपने दोस्तों में। चलिए दोस्तों आगे चलते बात करते हैं इस रिक्रूटमेंट की।
दोस्तों इसरो
में ये वैकेंसी निकली है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान के अंदर। जी हाँ दोस्तों, तो आप देख सकते हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है बारह मार्च दो हज़ार अठारह से। ठीक है दोस्तों, और ये अंतिम जो लास्ट डेट है इसकी वो है दो अप्रैल दो हज़ार अठारह तक। ठीक है दोस्तों, आप आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन। ठीक है, ऑनलाइन आवेदन करने का मोड है। इसमें पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर वेरियस पोस्ट है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्यारह बारह बारह पोस्टें निकली हुई है जो कि आप आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन के लिए। तो यहाँ पर जो है टेक्निकल पोस्ट है, तो यहाँ पर साथ में आपको दसवीं के साथ में आपको आईटीआई कंपलसरी है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर जो है टेक्नीशियन बी फिटर की वैकेंसी है, टेक्नीशियन बी मैकेनिस्ट की वैकेंसी है, और टर्नर की भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स की भी है, इलेक्ट्रीशियन की भी है, लेब, लेब ये एल ए सी पी और ए ओ सी पी की भी वैकेंसी है, और डिजिटल फोटोग्राफर की वैकेंसी भी है, और यहाँ पर आर एस सी की वैकेंसी है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं I T, I C T S M, I T E S M और सी एच एन एम की भी वैकेंसी है। अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर टोटल वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी आप देख सकते हैं, फर्स्ट वैकेंसी जो है जिसमें चौदह वैकेंसी है, यहाँ पर चार है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर थर्टी नाइन उनचालीस वैकेंसी है। तो दोस्तों यहाँ पर साफ साफ एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिखी गई है, यहाँ पर एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, सबसे अच्छी बात यह है। तो यहाँ पर अगर आप दसवीं पास हैं, और एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ दोस्तों, ये ऑल ओवर इंडिया की है। इंडिया में अगर आप कहीं पर भी हो तो इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर आप दसवीं के साथ साथ यहाँ पर जो है आईटीआई मांगी गई है। यहाँ पर पर्टिकुलर ट्रेड के बारे में भी मेंशन किया गया है, जैसे कि ये पोस्ट है टेक्नीशियन बी, तो यहाँ पर फिटर लिखा हुआ है, तो मतलब कि यहाँ पर अगर आप आपने आईटीआई फिटर से कर रखी है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे ही आपने यहाँ पर अगर आईटीआई मैकेनिस्ट से कर रखी है तो आप आवेदन कर सकते हैं, टर्नर से कर रखी है तो इस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन दसवीं पास और आपको आईटीआई होना अनिवार्य है। ठीक है दोस्तों, अब हम आगे चलते हैं और बात करते हैं इसकी और जानकारी की। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर सारी डिटेल्स आप देख लीजिएगा। इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे दे दूंगा, वहाँ से आप पूरी जानकारी लेकर के इसको भर सकते हैं। दोस्तों कोई भी वैकेंसी के लिए आप अगर आवेदन करते हैं तो प्लीज़ उसका नोटिफिकेशन अच्छे से पढ़ लें, समझ लें और फिर आवेदन करें। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल या सुझाव है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स पे आप टाइप करके हमें दे सकते हैं, जिसका जवाब हम पूरी कोशिश करेंगे आपको देने की। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर और भी आपको जानकारी मिल जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है वेतन मैट्रिक्स जो मैं स्तर जो है वो देख सकते हैं आप लेवल थ्री का है पेमेट्रिक्स, जो कि जो इसका जो सैलरी रहेगी वो इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके उनसत्तर हज़ार सौ रुपये तक रहेगी। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं और बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर 18 से 35 साल के कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। कम से कम अगर आपकी 18 साल है उम्र तो आप आवेदन कर सकते हैं और अगर आप 35 साल के हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर जिन पदों पर आरक्षण लागू है मात्र उनमें एस सी एस टी श्रेणी हेतु 40 वर्ष और ओबीसी के लिए 38 साल। तो दोस्तों यहाँ पर उम्र में भी छूट है जो कि है एस सी एस टी के लिए साफ लिखा हुआ है यहाँ पर, जो कि 40 साल तक के लिए मैक्सिमम है और 38 साल जो है ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए मैक्सिमम है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आगे चलते हैं और बात करते हैं। यहाँ पर आपको करना है आवेदन online. online पंजीकरण करने की जो तिथि है वो आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो लास्ट डेट है वो है 2 अप्रैल। ठीक है दोस्तों, आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, यहाँ पर साफ साफ लिख रखा है 12 मार्च से आवेदन कर सकते हैं आप। ठीक है दोस्तों, online का यहाँ पर लिंक दिया हुआ है इस नोटिफिकेशन में, यहाँ पर जा करके आपको आवेदन करना है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है इस भर्ती के रिगार्डिंग। तो दोस्तों अगर आपके कोई भी सवाल है, सुझाव है तो कमेंट बॉक्स पे टाइप भी कर सकते हैं। और दोस्तों प्लीज़ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे लाल बटन को दबाएं और घंटे के बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप दोस्तों में व्हाट्सअप पे ग्रुप में कहीं भी शेयर करें। Thank you दोस्तों, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।